नमस्कार, Prabhasakshi News Network पर आप सभी का स्वागत है। इस वक्त हम राजस्थान के कोटा शहर में हैं और मेरे साथ कुछ स्थानीय महिलाएं हैं। वैसे तो कहा जाता है कि महिलाओं के मन की बात को जानना आसान नहीं है, लेकिन आज हम इस रिपोर्ट के माध्यम से प्रयास करेंगे कि चुनाव को लेकर हमारी जो स्थानीय महिलाएं हैं वो क्या सोचती हैं, क्या इस बार अब की बार 400 पार का नारा हकीकत बनेगा या फिर किसी और पार्टी की सरकार बनेगी। आइए बातचीत करते हैं स्थानीय महिलाओं से। जी, आपका शुभ नाम?
गुंजन जोशी।
जी गुंजन जी, मोदी जी नारा दे रहे हैं अब की बार 400 पार, कांग्रेस भी कह रही है कि नहीं इस बार हमारी सरकार, आपको क्या लगता है?
नहीं, अब की बार 400 पार।
400 पार, लेकिन क्यों 400 पार होना चाहिए?
मोदी जी का आप काम देखिए, उन्होंने राष्ट्र हित में अपना सारा जीवन लगा दिया।
जी।
रामलला इतने वर्षों तक टेंट में रहे, अब जाके उन्हें अपना घर मिला, अपना मंदिर मिला।
जी। जी।
और हम आम जनता हैं, हम क्या चाहते हैं कि वो मंदिर में जाएं, अपने अपने महलों में जाएं।
जी। जी।
जब देखो अब जाकर उनका पूरा सपना हुआ है और उन्हीं की परछाई है हमारे ओम जी बिरला भाई साहब, जो पूरे हाड़ौती को अपना जीवन दे रहे हैं, अपना सर्वस्व त्याग रहे हैं, अपना सब पूरा, अपना पूरा समय अपने पूरा हाड़ौती को दे रहे हैं।
जी। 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 जी।
तो हम तो सनातन धर्म के लिए वोट करेंगे।
जी, सनातन धर्म के लिए वोट करेंगे।
बिल्कुल।
और लेकिन जो विपक्ष है उसकी तरफ से भी एक प्रत्याशी यहाँ खड़ा किया गया है। हालांकि कहा जा रहा है कि उनको अपना प्रत्याशी नहीं मिला तो उन्होंने बीजेपी के ही एक बागी उम्मीदवार को खड़ा कर दिया। आपको लगता है कि कोई चुनौती ओम बिरला जी के लिए है कोटा में?
बिल्कुल नहीं है, कोई चुनौती नहीं है, क्योंकि जो प्रतिद्वंदी चाहे जो भी हो, मैं नाम नहीं लेना चाहती उनका, जो भी है प्रतिद्वंदी, उनको पहले भी बीजेपी से दो बार मौका दिया गया है और उसमें वो नहीं जीत पाए, तो इसमें किसकी गलती है?
जी। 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 जी।
बीजेपी वालों की नहीं है, मोदी की नहीं है।
जी। जी।
और अब जब उनको मौका मिल रहा है कांग्रेस से तो कोई बात नहीं, वो अपना बेस्ट करें और हम अपना बेस्ट करेंगे।
जी। जी। अच्छा, वो अपना बेस्ट कर रहे हैं, हम अपना बेस्ट करेंगे, बिल्कुल जोश है। जी, आ, लोग जैसा अभी बहन जी ने कहा कि हम मोदी जी के साथ हैं, ओम बिरला जी के साथ हैं, तो क्यों मोदी जी के साथ हैं, क्यों ओम बिरला जी के साथ हैं?
देखिए, मोदी जी हैं तो मुमकिन है। क्यों? क्योंकि इन्होंने धारा 370 हटाई, जिसे जम्मू कश्मीर को विशेष अधिकार का जो दर्जा था वो खत्म हुआ। ट्रिपल तलाक की हटाया, जो कि मुस्लिमों का वो था।
जी। जी।
इसके अलावा इन्होंने सुकन्या समृद्धि योजना के बारे में सोचा, इसके अलावा किसान बीमा योजना के बारे में सोचा, अटल बीमा योजना के बारे में सोचा, देश के तरक्की और विकास के बारे में सोचते हैं तो मैं तो कहूँगी मोदी हैं तो मुमकिन है, जिन्होंने सनातन हिंदू को आगे बढ़ाया और हमारे देश को गौरव भारत में ही नहीं पूरे विश्व में पहुँचाया।
जी। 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 और इसमें मेरा एक सवाल और भी रहेगा कि आ, हम जहाँ भी जैसे हम पूरे देश के दौरे पर हैं, अभी हम पश्चिमी उत्तर प्रदेश से आ रहे हैं, फिर इधर अभी राजस्थान में हैं, महिलाओं से बात करो तो सिर्फ मोदी, ऐसा क्यों?
मोदी जी सबके बारे में सोचते हैं। उन्होंने खुले में शौचालय के बारे में सोचा कि ये सबसे घृणित काम है कि महिलाएं खुले में शौच करें। शुद्ध पेयजल के बारे में सोचा, सिलेंडर के बारे में सोचा। गांव में जो महिलाएं थीं वो लकड़ी का चूल्हा जलाती थी, उनके आंखों खराब हो जाती थी, इसलिए उज्ज्वला योजना लाए। तो हर तरह से मोदी उन गरीब से गरीब लोगों के बारे में सोचते हैं जो पचहत्तर साल से किसी ने भी नहीं सोचा।
जी। और अगर हम बात करें यहाँ के सांसद और लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला जी की, अमूमन जनता की शिकायत होती है कि हमारे जनप्रतिनिधि एक बार निर्वाचित हो जाते हैं तो उसके बाद फिर सुनते नहीं हैं या मिलते नहीं हैं, उपलब्ध नहीं होते। ओम बिरला जी को क्या साथ ऐसी कोई समस्या रही क्या, उपलब्धता उनकी रही क्या क्षेत्र में? जब कभी मौका पड़ा और ज़रूरत पड़ी तो खड़े रहे आपके लिए?
बिल्कुल खड़े रहे और गरीब से गरीब लोगों के लिए भी उन्होंने बहुत कुछ किया है। जितनी भी सहकारिता है कोटा में जो चल रही है, आज वो उन्हीं की बदौलत है। और हमारी शैक्षणिक नगरी को आगे बढ़ाने में ओम बिरला जी के सिवा और किसी का भी हाथ नहीं है।
जी। और
और सबसे बड़ी और सबसे बड़ी बात, पूरे कोरोना काल में बिरला जी ने पूरे हाड़ौती का साथ दिया।
जी। जी।
मतलब जब लोग है ना खाने के लिए तरस रहे थे तो वो हर घर तक उन्होंने अपने खाना पहुंचाया।
जी। जी। तो जो संकट के समय साथ रहे उसके साथ आप लोग दिख रहे हैं इस चुनाव में।
बिल्कुल बिल्कुल, जो संकट के समय साथ रहे उसके संग तो खड़ा होना ही पड़ेगा।
जी। आता हूँ आप लोगों के पास। एक बड़ी चिंता रहती है ख़ास तौर पर महिलाओं की कि जो रसोई का बजट है वो ना बढ़े। अब विपक्ष तो कह रहा है कि मोदी जी ने जो जीना दुश्वार कर दिया है और मेरा जो हिसाब दो आप, एक कैंपेन भी चला रखा है उन्होंने। तो आपको लगता है कि महंगाई के मोर्चे पर मोदी जी विफल रहे या महंगाई को काबू करने में सफल रहे?
महंगाई को काबू करने में तो काफ़ी हद तक सफल है, अ, लेकिन बजट तो थोड़ा बिगड़ा हुआ है भाई, गृहिणियों का बजट तो थोड़ा बिगड़ा हुआ है।
जी। जी। जी।
बाकी राष्ट्र अंतर्रा अंतर्राष्ट्रीय लेवल जो स्तर है उस पर मोदी जी भारत को बहुत ऊपर तक ले गए हैं।
जी। जी।
इस बात की पढ़े लिखे लोग जो भी हैं, एजुकेटेड लोग हैं, वो इस बात की सराहना करते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर मोदी जी के बराबर कोई नहीं लेके गया इंडिया को।
जी। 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 तो आपका जो वोट होगा वो प्रधानमंत्री जी, प्रधानमंत्री कौन बने इसके लिए होने वाला है इस बार?
हाँ बिल्कुल मोदी जी को है।
अच्छा, मोदी जी का है। तो मतलब बिरला जी के माध्यम से मोदी जी को वोट होने वाला है।
अब हाँ, बिरला जी के माध्यम से वो तो है ही, हमारे माध्यम से बिरला जी, बिरला जी के माध्यम से मोदी जी।
जी। जी, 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 जी।
बिल्कुल बिल्कुल।
प्रधानमंत्री जी ने नारी शक्ति वंदन विधेयक पारित कराया और महिलाओं की एक ऐसी मांग पूरी की जो कि दशकों से चली आ रही थी और इसको पूरा करने का साहस अब तक किसी ने नहीं दिखाया था। कैसे देखती हैं कि एक महिला आरक्षण विधेयक जो महिलाओं को आरक्षण मिल पाएगा अगले बार जब दो हज़ार उनतीस का जब लोकसभा चुनाव होगा, तो कैसे देखती हैं सरकार को कि महिलाओं के लिए जो काम किए गए हैं?
महिलाओं के लिए उन्होंने काफ़ी हद तक काम किए हैं। जो महिलाएं गाँव में जो चूल्हे से खाना बनाती हैं, करती हैं, उनको लेकर उन्होंने बहुत ध्यान दिया, उनके लिए गैस सिलेंडर्स की व्यवस्था करी है।
जी।
काफ़ी हद तक बहुत से ऐसे काम हैं। उन्होंने ऐसी महिलाओं के लिए एक निःशुल्क सारी तरह की व्यवस्थाएं करी है, जैसे सिलाई का काम है, बुनाई का है, ये सब उन्होंने फ्री ऑफ कोर्स उन्होंने ये योजना बनाई गई है, जिससे वो सारी महिलाएं जो पीछे रह गई है वो सब आगे आएँ और अपना प्रोत्साहन दें।
जी। जी। जी।
जी जी, ओम बिरला जी तीसरी बार लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं, आपको ऐसा क्या लगता है ओम बिरला जी में कि उनको तीसरी बार मौका देना चाहिए, संसद पहुंचाना चाहिए?
वो इसलिए लगता है क्योंकि उन्होंने हमारे कोटा के लिए बहुत ज़्यादा काम किए हैं।
जी।
बहुत सारी सुविधाएँ दिए हैं।
जी।
इसलिए <laughs> लगता है कि उनको जीतना चाहिए वो जीतते ही रहें आगे चलकर।
जी, जीतते ही रहे हैं। और अगर इस प्रश्न का जवाब आप देना चाहें तो आप इसमें क्या जोड़ना चाहेंगे? जी बताइए, आप ही बताइए।
ओम जी बिरला भाई साहब कोटा से आते हैं, सबसे पहली बात हम कोटा के हैं और वो कोटा से आते हैं।
जी। जी। जी।
और दूसरी बात, ऐसा कौन सा काम नहीं है आप मुझे बताइए जो बिरला जी ने नहीं किया हम लोगों की हेल्प में, और स्थानीय लोगों को सारी सुविधाएं, मूलभूत सुविधाएं प्राप्त कराई हैं।
जी। जी। जी।
हर समय हर सुख दुख में वो साथ खड़े रहे हैं और इसीलिए मैं तो मेरा वोट बिरला जी को ही दूंगी।
जी। बिरला जी को ही दूंगी। और अभी एक बहन ने राम मंदिर की बात की, आपको लगता है कि राम मंदिर और 370 जैसे जो मुद्दे हैं जो इस सरकार ने हल किए, उस नाते इस सरकार को एक बार फिर से मौका देना चाहिए?
हाँ जी, इनको वापस मौका देना चाहिए, जब भी और आगे काम कर पाएंगे ये लोग।
जी।
इनको मौका नहीं मिलेगा तो काम कैसे करेंगे?
जी।
और हमारी तरक्की के लिए, विश्व में हमें और ऊंचाई तक पहुंचाने के लिए ये काम करेंगे। और बिरला जी जीतेंगे तो ही मोदी जी आएंगे, और मोदी जी आएंगे तो हमारे देश का नाम होगा।
जी। और अभी जैसे राम मंदिर की ही बात कर लें तो जो दूसरे नेता हैं, हालांकि राम मंदिर तो नहीं गए दूसरे विपक्ष के नेता, लेकिन अब चुनाव जैसे जैसे आ रहा है वो भी टीका लगाकर निकल रहे हैं घर से या मंदिर जा रहे हैं, हनुमान चालीसा पढ़ रहे हैं, तो आपको लगता है कि वो सिर्फ चुनावी हिंदू हैं या उनके मन में भी सनातन धर्म के प्रति प्रेम जाग रहा है?
वो सिर्फ चुनावी हिंदू हैं, उनके प्रेम नहीं जाग रहा है, वो सिर्फ दिखावा कर रहे हैं, मोदी जी का जैसा दिखावा करके, और वो हम लोगों को भ्रमित करना चाहते हैं, लेकिन हम भ्रमित होने वालों में से नहीं हैं।
जी। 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 और नवरात्र भी शुरू हो रहे हैं और आपका जब यहाँ पे दूसरे चरण का चुनाव होगा उससे पहले रामनवमी भी आएगी, राम मंदिर बन गया है, रामलला अपने भव्य दरबार में जो कि 500 वर्षों का इंतजार था वहाँ पर उनका पूजन भी होगा। अभी हमने देखा कि अवध में रामलला ने होली खेली अपने भव्य दरबार में, तो लग रहा है कि एक सपना जो था एक आम हिंदू मानस का वो पूरा हुआ है और सरकार को श्रेय जाता है इस बात का।
ज़रूर सरकार को पूरा पूरा श्रेय जाता है, क्योंकि धर्म के प्रति जो आस्था है ये मोदी जी के आने के बाद ही जागी है।
जी। जी। जी।
उससे पहले भी थे परंतु इतना ज़्यादा नहीं हो पाता था।
जी।
अब बिल्कुल निडर होकर के अपने धर्म के प्रति आस्था रखते हैं और हम अपना पूरा पूरा वोट मोदी जी के ही लिए ओम बिरला जी को देंगे।
जी। जी।
उन्होंने राम मंदिर कर दिया, उन्होंने काशी विश्वनाथ कॉरिडोर कर दिया, महाकाल कर, कॉरिडोर कर दिया, उन्होंने हम लोगों के लिए इतनी अच्छी व्यवस्थाएं कर दी कि हम आसानी से दर्शन कर सकते हैं।
जी। जी।
पहले इतना सुविधाजनक नहीं था दर्शन करने के लिए जाना वहाँ पे।
जी। और आ, आप सभी से मैं एक प्रश्न और जानना चाहूँगा कि ख़ासतौर पे जब से मोदी जी आए और आपने कहा कि जो धार्मिक स्थल हैं उन्होंने उस पर उनको विकसित किया, एक चीज़ और देखने को मिलती है कि हमारा जो आज का युवा है जो धर्म से थोड़ा दूर जा रहा था वो धर्म की ओर मुड़ रहा है। हम पहले वो कुछ विदेशी स्लोगन लिखे टी शर्ट पहनता था, लेकिन आज महाकाल लिखे या जय श्री राम लिखे पटके लगा के चलता है। तो आपको लगता है कि ये मोदी जी के आने के बाद से आपके घर में भी बच्चों का जो सनातन धर्म के प्रति, हिंदुत्व के प्रति, अपनी संस्कृति के प्रति जुड़ाव थोड़ा बढ़ा है?
हाँ जी, ये, ये तो है। हमारे बच्चे वापस उन सब चीज़ों को जानने लगे। अब रामलला को बच्चे जब भी तो जाने जब वो उनका मंदिर बना और उसका हमने सबने दिखाया बच्चों को, वरना वो जानते ही नहीं थे। हम लोगों की पीढ़ी में कम हो गया था भगवान के प्रति, लेकिन मोदी जी के आने के बाद हमारे बच्चों में बहुत बदलाव आ गया है। वो सब रामायण महाभारत सब देख रहे हैं।
और, और अयोध्या काश, और अयोध्या काश, काशी झांकी है, मथुरा अभी बाकी है। और इसका आप मेरी बेटी से सुन सकते हैं, मेरी बेटी आपको सुनाएगी इसके बारे में।
जी आ जाओ बेटा, आगे आ जाओ अभी। जी जी जी। तो बच्चे खासतौर पे जैसा भी बहनों ने बताया कि जो अपनी संस्कृति से जुड़ रहे हैं, और आप देखेंगे कि जो नन्ही बालिका है अब क्या बताने वाली है, इसके माध्यम से ही जानते हैं। बेटा बताओ क्या बताने वाले हो?
जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, दुनिया में फिर से हम, दुनिया में फिर से हम भगवा लहराएंगे। योगी जी आए हैं, योगी जी आएंगे,
बिरला जी आए हैं, बिरला ही आएंगे, दुनिया में फिर से हम
भगवा लहराएंगे।
तो जो लोग कहते हैं कि ये एक फिक्स मैच है और ईवीएम के सहारे बीजेपी जीतती रही है चुनाव, उसको ज़रा जन भावनाओं को देखना चाहिए। बाल मन जो है वो सबसे सच्चा मन होता है। बाल मन भी अगर ये कह रहा है कि जो राम को लाएं हम उनको राम हम उनको लाएंगे, तो आप समझ सकते हैं कि जन भावनाएँ क्या हैं। आइए अगर हम बात करें जो इस क्षेत्र में 10 सालों में जो बदलाव आया, आप लोग यहाँ बरसों से रह रहे होंगे, लेकिन बिरला जी का जो कार्यकाल अगर लोकसभा सांसद के तौर पे 10 साल में बदलाव की बात करें तो सुरक्षा की दृष्टि से, महिलाओं की सुरक्षा की दृष्टि से, या जो रोड की में जो विकास हुआ है उस दृष्टि से आप कितना आंकती हैं सफल बिरला जी के कार्यकाल को? अभी सुरक्षा की पहले बात करते हैं कि आप अपने को उतना सुरक्षित महसूस करती हैं बाहर निकलने में शाम को जितना 10 साल पहले करती थी, या आज स्थिति बदली है?
हाँ, आज स्थिति तो बदली है, जैसे यूपी में हो रहा है वैसे उस तर्ज पर यहाँ भी काम हो रहा है तो महिलाएं सुरक्षित तो हैं पहले की अपेक्षा।
जी।
पहले को पहले के कोटा में और आज के कोटा में काफ़ी अंतर आ गया है।
काफ़ी अंतर आ गया। अच्छा, जो सड़कों की बात करें तो सड़कों का जैसे जाल बिछ रहा है, या हमने देखा कि किस तरीके से कोटा में पर्यटन की दृष्टि से भी चीज़ों को विकसित किया जा रहा है, आपको लगता है कि ये इस क्षेत्र की अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाने में सहायक सिद्ध होगा?
बिल्कुल, शैक्षणिक नगरी कोटा बहुत आगे बढ़ रही है और ओम बिरला जी के पाँच साल के लोकसभा अध्यक्ष के कार्यकाल में जिस निर्भीकता से, जितना अच्छे से कोटा का मान बढ़ाया, उससे और अच्छा काम होगा यहाँ पे।
जी, तो और लग रहा है जैसे आप सबका जो विश्वास है, आप सबसे बातचीत करके ऐसा लगा कि यहाँ पर फिर से कमल खिलने वाला है। हालांकि चुनाव परिणाम चार तारीख को आएंगे, लेकिन जन भावनाओं का जो प्रकटीकरण था वो आपने देखा कि किस तरीके से जनता इस बात पर मुहर लगा रही है कि ओम बिरला जी जनता के लिए सुलभ रहे हैं। जनता इस बात पर मुहर लगा रही है कि पिछले दस साल का जो कार्यकाल रहा ओम बिरला जी का, उसमें इस क्षेत्र का विकास हुआ है। जनता इस बात पर मुहर लगा रही है कि जो महिलाओं की सुरक्षा है उसमें काफ़ी हद तक सुधार हुआ है, सड़कों का जाल बिछा है। तो तमाम जो विकास की बातें हैं वो ये स्थानीय महिलाएं बता रही हैं और ये दर्शाता है कि इस बार का जो चुनाव है वो विकास के नाम पर होने जा रहा है, वो राष्ट्र को विकसित बनाने के संकल्प के नाम पर होने जा रहा है। विपक्ष चाहे जो भी कहता रहे, लेकिन महिलाओं ने जो अपने मन की बात बताई है वो दिखा रही है कि चुनाव परिणाम क्या रहने वाले हैं। और शायद यही वो विश्वास है जिसके आधार पर प्रधानमंत्री नारा दे रहे हैं कि अब की बार चार सौ पार। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। कैमरामैन निहाल सिंह के साथ मैं नीरज कुमार दुबे, Prabhasakshi News Network के लिए राजस्थान के कोटा से।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।